पेनी स्टॉक यानी कि वो स्टॉक जिनका प्राइस दस रुपये से कम रहता है। क्वालिटी के पैमाने पे यदि हम पेनी स्टॉक को तौलें तो कहीं से भी इनका फंडामेंटल स्ट्रांग नहीं रहता है, लेकिन इनके लो प्राइस के कारण नए निवेशकों के बीच काफ़ी ज़्यादा आकर्षक मालूम पड़ते हैं। ये हाई बीटा काउंटर होते हैं, चल जाए तो बहुत कम समय में पैसे को कई गुना कर सकते हैं। आज हम आप सबके लिए ऐसे ही कुछ पेनी स्टॉक लेकर आए हैं जो एक से दो रुपये के बीच के हैं और इनमें सबसे ज़्यादा इन दिनों वॉल्यूम देखी जा रही है, सबसे ज़्यादा ये ट्रेड हो रहे हैं और लगातार इनमें अपर सर्किट लग रहा है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको क्लियर कर दूं, पेनी स्टॉक में निवेश करना काफ़ी ज़्यादा जोखिम भरा हो सकता है यदि आप किसी खास रणनीति का उपयोग करके इन्वेस्टमेंट ना करें। अतः आप निवेश करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श अवश्य कर लें। Number one, GTL infra network service provider company है जो कि एक मंथ में 119 परसेंट, तीन मंथ में 150 परसेंट, छः मंथ में 134 परसेंट, एक साल में 60 परसेंट से एबव का रिटर्न दे चुका है। कुछ भी इस काउंटर में पॉजिटिव नहीं है सिवाय इसमें लग रहे डेली अपर सर्किट के। इस शेयर का प्राइस 2008 में 100 रुपया हुआ करता था। Shipping water transport company Mercator high beta counter है जिसने एक मंथ में 38 परसेंट, तीन मंथ में 135 परसेंट, छः मंथ में 90 परसेंट और एक साल में 48 परसेंट का रिटर्न दे चुका है। जबकि प्रमोटर होल्डिंग बहुत ही कम है, 10 परसेंट से भी कम है। अप्रैल 2021 में शेयर का प्राइस महज पचहत्तर पैसे था, वहां से लगभग ढाई गुना ये रिटर्न दे चुका है। इंडियन इन्फोटेक आईटी सॉफ्टवेयर और सर्विस प्रोवाइडर कंपनी है। इन दिनों 52 वीक हाई पे ट्रेड कर रहा है जो पिछले एक मंथ में 107 परसेंट, तीन मंथ में 132 परसेंट, छः मंथ में 30 परसेंट, जबकि एक साल में 500 परसेंट से एबव का रिटर्न दे चुका है। 15 दिन पहले शेयर का प्राइस 40 पैसे था, यानी कि तीन गुना रिटर्न सिर्फ 15 दिन में दे चुका है। हालांकि प्रमोटर होल्डिंग 20 परसेंट से भी कम है। प्रकाश स्टीलेज एक कंस्ट्रक्शन व इंजीनियरिंग कंपनी है। स्टॉक में बहुत सारी चीज़ें पॉजिटिव है, जैसे कि पीई रेशियो 5.70 का है, ईपीएस 2.99 का है, प्रमोटर होल्डिंग 48 परसेंट से एबव है, हालांकि 22 परसेंट होल्डिंग गिरवी है। मंथ में 25 परसेंट, तीन मंथ में छप्पन परसेंट, छः मंथ में उनचालीस परसेंट, एक साल में 30 परसेंट का रिटर्न दे चुका है। वर्चुअल ग्लोबल एजुकेशन एक प्रकार से ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म है जो कि लगभग डेब्ट फ्री कंपनी है। स्टॉक का पीई रेशियो 210 है, प्रमोटर होल्डिंग तेईस percent, F I I holding पाँच पॉइंट पचास परसेंट, जबकि एक मंथ में बयालीस परसेंट, तीन मंथ में संतावन परसेंट, छः मंथ में पाँच सौ परसेंट, जबकि एक साल में पाँच सौ का रिटर्न दे चुका है। चार सौ छियासठ percent gain from fifty two week low. Mega corporation banking और फाइनेंस सेक्टर से बिलोंग करता है, जिसने 52 वीक हाई पे ट्रेड कर रहा है। पीई रेशियो तेईस पॉइंट दो का है, प्रमोटर होल्डिंग चौवन परसेंट से एबव का है, प्रॉफिट में ग्रोथ तिहत्तर परसेंट से एबव है, सेल्स में ग्रोथ तेईस परसेंट से एबव है। स्टॉक ने पिछले एक मंथ में तिरसठ परसेंट, तीन मंथ में तीस परसेंट, जबकि छः मंथ में एक सौ सात परसेंट और एक साल में तीन सौ पंद्रह परसेंट का रिटर्न दे चुका है। बड़ौदा एक्सट्रैक्शन मेटल और माइनिंग सेक्टर का स्टॉक है, जो कि फिलहाल 52 वीक हाई पे ट्रेड कर रहा है। पीई रेशियो स्टॉक का तीन पॉइंट उनसठ का है, ईपीएस जीरो पॉइंट जीरो दो का है, प्रमोटर होल्डिंग संतावन परसेंट का है। प्रमोटर होल्डिंग जो गिरवी था वो रिलीज हो चुका है मार्च इक्कीस क्वार्टर के अनुसार। प्रॉफिट में ग्रोथ 124 परसेंट का है, एक मंथ में अंठावन परसेंट, तीन मंथ में चौबीस परसेंट, छः मंथ में दो सौ तिरसठ परसेंट, जबकि एक साल में पाँच सौ छप्पन परसेंट का रिटर्न दे चुका है। क्यूबिकल फाइनेंशियल एक नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है। पीई रेशियो सोलह पॉइंट छः है, बुक वैल्यू दो पॉइंट एक का है, ईपीएस जीरो पॉइंट जीरो दो का है, प्रमोटर होल्डिंग तीस परसेंट का है, प्रॉफिट में ग्रोथ पच्चीस परसेंट का है, सेल्स में ग्रोथ नौ पॉइंट पंद्रह का है। कंपनी लगभग डेब्ट फ्री है, हालांकि लगातार इसमें गिरावट देखी जा रही है ग्यारह जून के बाद से।
स्टॉक का परफॉर्मेंस निगेटिव रहा है। एक मंथ में माइनस उन्नीस परसेंट, तीन मंथ में माइनस पैंतीस परसेंट, छः मंथ में माइनस बासठ परसेंट, जबकि एक साल में चालीस परसेंट का रिटर्न दिया है।
टूनी टेक्सटाइल टेक्सटाइल सेक्टर की एक पेनी स्टॉक है। कंपनी का रिटर्न पॉजिटिव होने के साथ इसका ईपीएस जीरो पॉइंट जीरो तीन का है, प्रमोटर होल्डिंग इक्कीस परसेंट का है। चौदह मई से स्टॉक लगातार तेजी में है और 52 वीक हाई पे ट्रेड कर रहा है। एक मंथ में सतहत्तर परसेंट, तीन मंथ में एक सौ आठ परसेंट, छः मंथ में एक सौ पच्चीस परसेंट और एक साल में दो सौ अड़तालीस परसेंट का रिटर्न दे चुका है। स्पेस इनकॉर्पोरेटिक्स टेक्नोलॉजी लिमिटेड एक आईटी कंसल्टिंग और सॉफ्टवेयर कंपनी है। स्टॉक का पीई रेशियो तीस पॉइंट तीन का है, प्रमोटर होल्डिंग चौबीस परसेंट का है, बुक वैल्यू नौ पॉइंट चौवन का है। कंपनी ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री है, 52 वीक हाई पे ट्रेड कर रही है। स्टॉक ने पिछले एक मंथ में छियानवे परसेंट, तीन मंथ में साठ परसेंट, छः मंथ में दो सौ चौंसठ परसेंट, जबकि एक साल में दो सौ संतानवे परसेंट का रिटर्न दे चुका है। ये काउंटर ग्यारह मई 2021 से लगातार तेजी में है।
तो ये थे दस पेनी स्टॉक, जिनमें से तीन penny stock debt free penny stock हैं और छः पेनी स्टॉक ऐसे हैं जो क्वालिटी पेनी स्टॉक हैं। सभी के सभी हाई वोलाटाइल पेनी स्टॉक हैं।
शेयर बाजार में निवेश करने के लिए आज ही Free Demat Account Open कराइए। अकाउंट ओपनिंग का लिंक डिस्क्रिप्शन में हमने दे रखा है।